हेलो एब्रीवान आपके अपनी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है तो आज आप लोगों को सधारन ब्याज यानि सिंपन इंट्रेस्ट का छाठा बाग लिकरा है और इस छाठे बाग में यह रहा आप लोगों का पहला प्रस्ण लिखावाए एक मिस्चित सधारन ब वर्ष में कितना हो जाता है दो गुना हो जाता है तो कितने वर्ष में यानि कितने साल में 16 गुना हो जाएगा तो चलिए ऐसे प्रस्णों को आज आप लोगों को सर्ट ट्रीकी से यानि असान तरीके से आज बताने वाले हैं तिसलिए इस वीडियो को पूरा वाज करेंग तो चले दोस्तों इस प्रश्ण को हल करते हैं, तो हल करने से पहले आप लोगों को एफ ट्रीक बता दे रहे हैं, यह ट्रीक है, ठीक है न, तो यह ट्रीक है, याद रखेंगे, T2 बराबर, ठीक है न, T2 बराबर, N2-1, बटा, N1-1, इंटू T1, ठीक है न, अब यहां पर करेंगे, जो यह ट्रीक में, ठीक है न, यह T क्या है, T2 यह दूसरा जो फाइंड आउट करेंगे, हल करेंगे, वो समय हुआ, और N2 यहां पर हुआ, जो दूसरा यहां गुना हुआ से, ठीक है, N के मतलब यहां पर समझना है, गुना, और T के मतलब क्या समझना है, समय समझ तो चलिए इस प्रस्ण को हल करते हैं तो यहां पर लिखा है ब्याज की दर्थ से कोई धन चार वर्सों में दो गुना हो जाएगा चार वर्सों में तो यहां पर T1 दिया है, कितना दिया है T1, 4 वर्स, ठीक है न, और यहां पर है N1 कितना है, 2 गुना, कितना है, 2 गुना, समझे, इसके बाद कहता है, तो कितने वर्सों में 16 गुना होगा, ठीक है, कितने वर्सों में 16 गुना होगा, तो N2 यहां पर दिया है, कितना गुना, 16 गुना, तो हम लोग को क्या find out करना है T2, T2 बराबर वार, ठीक है, तो आब निकालेंगे T2, यानि कितने वर्षों में 16 गुना हो जाएगा, तो आप लोग को ये trick बता दिये, कि N2 माइनस 1, बटा N1 माइनस 1 एंटो T1, तो N2 कितना है यहाँ पर, 16 गुना, ठीक है, माइनस 1, बटा N1 कितना है, दो गुना, तो 2 माइनस 1 गुने T1, तो T1 यानि पहला जो समय है, वो यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है, अब हल करेंगे, 16 में से घटाएगे, तो कितना हो जागा, 15, दो में से घटाएगे, तो कितना हो जागा, एक, गुने 4, बराबर, 15 से 4 में चार वर्सों में दोगुना हो जाता है, तो साथ वर्स में कितना हो जाएगा, 16 गुना हो जाएगा, तो इसी ट्रिक के अनुसार ये दूसरा प्रस्न भी बनेगा, तो चलिए दूसरे प्रस्न को भी आपनों को सुलिशन बताते हैं, तो लिखावा यहाँ पर दूसरा प्रस सेकते हैं इस प्रस्म को भी सेल्यिशन कर सकते हैं जहीं इस प्रस्म को भी आploy को सब्सक्राइब करना है टीटो ययोनी समयरी ज्याद करना है कि इस है से चार घुना हो जाए से घटा लेंगे ठीक है गुने टी वन यानि जो पहला सुरवात समय होता है उसको यहां पर क्या करते हैं गुना करते हैं ठीक है ना बादवला जो होता है वो गुना उपर में होता है और जो सुरवात का जो गुना होता है वो नीचे एक घटता है और उपर में भी एक घटता ठीक है अब इसको घटाएंगे चार में से घटाएंगे तो कितना हो जाएगा तीन दूने से घटाएंगे एक गुने साथ तो तीन सत्य कितना हो जाएगा अकईस वर्ष ठीक है ना साथ वर्ष में दूगना हो जाता है तो अकईस वर्ष में कितना हो जाएगा चार गुना हो तो इसी प्रकार अगला प्रस्ण है तिसरा लिखावाए कोई धन 12 वर्ष में अपने से दुगना हो जाता है तो कितने समय में वही धन अपने से तीगना हो जाएगा ठीक है कितना समय में हैसे वो अपना धन ती गुना हो जाएगा तो चलिए अगले जो प्रस्ण आप लोगों को दुसरा या पहला प्रस्ण को सल्योशन बताए तो वही प्रस्ण की जैसा ये भी प्रस्ण का मतलब सल्योशन होगा तो चलिए इस प्रस्ण को भी सल्योशन बताते हैं ठीक है तो हम लोगों समय निकालना है यहां पर तो समय निकालने के लिए क्या होता है n2-1 बटा n1-1 into t1 ठीक है तो उसे ट्रिक के दवारा इस प्रस्ण को हल करते हैं तो n2 तो यहां पर n2 यह होगा लास्ट वाला तो उसम तो चोबिस वर्स में कितना हो जाएगा तो चोबिस वर्स में कितना हो जाएगा इसी प्रकार अगला प्रस्ण है चोथा लिखावाए यदि कोई धन 16 वर्स में दो गुना हो जाता है तो वह 8 वर्स में कितना गुना हो जाएगा मतला 8 वर्स में कितना गुना हो जाएगा अब उल्ठा हम लोगों को यह एँटू फाइंडाट करना है ठीक है यानि पहला N1 दिया हुआ है और पहले जो समय दिया हुआ है और दूसरा हम लोग का भी यहां समय दिया हुआ है तो हम लोग को क्या फाइनट करना है N2 ठीक है ना यानि बाद वाला गुना कितना होगा तो चलिए इस tricky के दोबारा यह भी प्रस्णा solution होगा तो चलिए इस प्रस्णा को भी आप लोगों को हल करके बताते हैं ठीक है तो यह क्या हो गया बाद वाला जो समय है तो यहां पर लिखेंगे 8 बराबर अब इसको क्या करेंगे हैं अब इसको क्या करेंगे हल करेंगे अब यहां पर देखे बराबर कि इधर अधर रहता है गुणा करूप में तापे से काट सकते हैं ठीक है आठे कम आठ, आठ दुना, 16, इधर एक रहा, बराबर, अब इसको क्या करेंगे, गुना करेंगे, ठीक है न, ये 2 से दोनों में गुना होगा, n2-1 में, तो 2 से क्या हो जाएगा, 2n2-2 होगा, बटा फिर क्या हो जाएगा, 2-1 होगा न, अब इसको क्या करेंगे, क्रोस मंटिप्लाइ करेंगे, या इसको हल कर लेते हैं पहले, 1 बराबर, 2n2-2 बटा, 2 में से घटा आएगे, तो कितना होगा, 1 होगा, होगा न, तो बटा यहाँ पर नहीं होगा, तो यानि 1 बराबर, 2n2-2, अब यहाँ पर क्या करेंगे, ये 2n2 इधर ही रहेगा, बराबर के दयात रख थी, तो यह माइनस दू होगा, यहाँ पर, तो बराबर के इधर आएगा, तो क्या होगा, पलस में, एक पलस कितना होगा, 2, ठीक है, तो 2n2 बराबर, 2, एक कितना होगा, 3, तो इन 2 बराबर, जब फाइंड आट करेंगे, तो 3, ये 2n2 के साथ में क्या है, इन 2 बराबर के इधर आएगा, तो क्या होगा, भागा के रुप में होगा, ठीक है ना, तो इन 2 बराबर कितना आगया, 3 बटा, 2, अब इसको क्या करेंगे, पुर्णाम के रुप में लिखेंगे, ठीक है, तो पुर्णाम के रुप में करेंगे, तो 2 एक कम 2, यहाँ पर 1 ह हो जाएगा तो एक पुर्णा एक बटा दो गुणा यानी देள distribution हो जाएगा। टो ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो जरूर लैक करें और अपने दोस्तों के पास सेर करें। धन्यवाद